मप्र कर्मचारियों के लिए बुरी खबर, बिना हेलमेट कर्मचारियों पर विभागीय कार्यवाही का आदेश जारी। कलेक्टर श्री अक्षय कुमार सिंह ने ग्वालियर जिले के शासकीय कर्मचारियों को अंतिम चेतावनी देते हुए कहा है कि आज दिनांक के बाद जो भी कर्मचारी टू व्हीलर में बिना हेलमेट के और फोर व्हीलर वाहन में बिना सीट बेल्ट के पकड़ा गया तो उसके खिलाफ ट्रैफिक पुलिस को चालानी कार्रवाई करेगी ही, लेकिन विभागीय कार्रवाई भी की जाएगी। कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी श्री अक्षय कुमार सिंह ने यातायात नियमों का पालन कराने के उद्देश्य से इस आशय का आदेश सभी विभागों के कार्यालय प्रमुखों को जारी किया है। यह आदेश शासकीय सेवकों के साथ साथ अशासकीय एवं अर्धशासकीय कार्यालयों में पदस्थ अधिकारियों एवं कर्मचारियों पर लागू होगा। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा दिए गए प्रतिवेदन के आधार पर यह आदेश जारी किया गया है। अपर जिला दंडाधिकारी श्री एच बी शर्मा ने बताया कि जिले की सीमा में स्थित सभी शासकीय, अशासकीय एवं अर्धशासकीय कार्यालयों के जिला स्तरीय कार्यालय प्रमुख को इस आदेश के जरिए निर्देशित किया गया है कि वे अपने अधीनस्थ अधिकारियों एवं कर्मचारियों को दुपहिया वाहन चलाते समय हेलमेट पहनने एवं चारपहिया वाहन चलाते समय सीट बेल्ट लगाने के लिए आगाह करें। साथ ही उनसे यातायात नियमों का शत प्रतिशत पालन कराएं। उप पुलिस अधीक्षक यातायात को भी इस आदेश के जरिए निर्देशित किया गया है कि वे वाहनों की चेकिंग के दौरान ऐसे शासकीय सेवकों की जानकारी संबंधित कार्यालय में अवश्य पहुंचाएं जो वाहन चलाते समय हेलमेट व सीट बेल्ट का उपयोग न कर यातायात नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं। आदेश में स्पष्ट किया गया है कि यातायात पुलिस द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर जिला स्तरीय कार्यालय प्रमुख अपने अधीनस्थ शासकीय सेवक के खिलाफ नियमानुसार अनुशासनात्मक कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। अपर जिला दंडाधिकारी श्री एच बी शर्मा ने बताया कि माननीय उच्च न्यायालय में लंबित रिट पिटीशन के अंतर्गत सभी वाहन चालकों को यातायात नियमों का शत प्रतिशत पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। इस परिपालन में शासकीय सेवकों से भी यातायात नियमों का अनिवार्यतः पालन कराने के लिए यह आदेश जारी किया गया है।